दोस्तों, मिस्टीरिस नाइट्स के इस एपिसोड में आपका हार्दिक स्वागत है। पाताल नहीं देखा हो, तो आपको ये जानकर बेहत खुशी होगी के हमारे ही देश में एक ऐसा स्थान है जो के पाताल का दूसरा रूप है। इस रहसे में स्थान का नाम है पाताल कोट। नाम से ही स्पष्ट है कि ये गाउं पाताल में बसा हुआ है। मध्या प्रदेश के छिनवाना से 78 किलोमेटर दूर स्थित ये स्थान 12 गाउं का समूह है। प्रकृती की गोद में बसा हुआ ये पाताल कोट सब्पुरा की पहाडियों के बीज 3,000 फुट उंची परवर्ज शरंखलाउं से 3 और से घिरा हुआ है। इस अतुल्निय स्थान पर कुछ गाउं तो ऐसे हैं जहां पर आज भी जाना नामुम्किन है। ऐसा माना जाता है कि इन गाउं में कभी सवेरा नहीं होता। प्राचीन कथाओं के अनुसार ये वही स्थान है जहां से मेगनात भगवान शिव की अराधना करके पाताल लोक में गए थे। यही नहीं यहां के स्थानिय लोग आज भी शहर की चका चौन से दूर हैं जिनें ये भी नहीं पता कि शहर नाम की भी कोई चीज है। पाताल कोट में ऐसी कई बेहतरीन जड़ी बूटियां हैं जिनसे कई जान लेवा बिमारियों का आसानी से इलाज हो सकता है। इस थान पर आने की किसी को भी इजाज़त नहीं है। यदि आप पाताल कोट में जाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको सरकार से इजाज़त लेनी पड़ेगी। प्रशासन को भी इन जड़ी बूटियों पर मंडरा रहे खत्रे का एहसास है। इसलिए वे इन जड़ी बूटियों को सहेजने की योजना बना रहे हैं। प्रकृती पाताल कोट पर महर्बान है और यहां के लोग प्रकृती पर यहां के लोग धरती को मा मानते हैं और उस पर हल चलाने से परहेस करते हैं. यहां तक के खेती का काम भी केवल खुर्पी के सहारे ही होता है फसल के पकने और शादी विवाह के समय कर्मा नाच किया जाता है गौंद और भाडिया आदिवासी यहां पर सैकडों सालों से रहते आए हैं यही उनकी जिन्दगी है और दुनिया की तरक्की उन्हें जरा भी नहीं लुभाती यह सुख उनका अपना है जो के बाकी दुनिया के लिए शायद एक सपना है पाताल कोट में जाने के लिए पांच रास्ते उपलब्ध हैं आप चाहें किसी भी रस्ते से जाएं आपको गहरी घाटी में उतरने के लिए पांच किलो मीटर का सफर पैदल ही तै करना होगा तब कहीं जाकर आप जिस जगे पहुँचेंगे तो आप मान जाएंगे कि यह स्थान भी किसी स्वर्ग से कम नहीं है लोगों का कहना है कि पाताल कोट मौत की घाटी समान है और जो शक्स एक बार यहां आता है वे वापस कभी नहीं लोटता पाताल कोट में नाग देवता के बाद अगर कोई भगवान है तो वो हैं भूमिका ये भूमिका ही हैं जो के यहां के स्थानिये लोगों की सेहत का ख्याल लगते हैं साथ ही वे कुछ ऐसे रहसे भी जानते हैं जिनें पाताल कोट के आम लोग नहीं जानते पूरे पाताल कोट में कली राम जैसे दो दर्जन भूमिका है जो के सदियों से जड़ी बूटियों से इलाज कर रहे हैं मीजल्स, हाइपरटेंशन, डाइबिटीस और यहां तक के साप के काटने की दवा भी भूमिका के पास होती है यह लोग हर जड़ी बूटियों की खासियत को समझते हैं यूँ तो इस थान पर कोई बिमार नहीं होता लेकिन अगर किसी को परिशानी हो तो वे सीधे भूमिकाओं के पास पहुँचता है कली राम भूमिका की माने तो पाताल कोट की जड़ी बूटियों में हर एक बिमारी का इलाज है और यहां पर मिलने वाली अक्सर जड़ी बूटियां दुलर्ब है भूमिकाओं का परमपरी खुनक सीखने की दिल्चस्पी नई पीडियों में इतनी नहीं है जिस कारण इनके खतम होने का खत्रा भी पैदा हो गया है इस धर्ती की खुदगर्स दुनिया पाताल वासियों को बिल्कुल पसर नहीं आती उन्हें हमारी कोई जरूरत नहीं क्योंके उन्हें सब कुछ पाताल में ही मिल जाता है और वहीं पर उनका संबंध बनता रहता है दोस्तों आज के लिए इतना ही आशा करता हूं कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी अगर ऐसा है तो आप इसे लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें साथ ही अगर आप हमारी पुरानी वीडियो देखना चाहते हैं तो उनका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है अगर आप कुछ ऐसी ही रोमांचक वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें हम जल्द ही आप से अगली वीडियो में मुलाकात करेंगे तब तक के लिए इजाज़त दीजिए